दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप देख रहे हैं ICC T20 world cup का जो सुपर टेन का यहाँ पर थर्टी नाइन्थ मैच होने वाला है इंग्लैंड और श्रीलंका के बीच। दोस्तों ये आ, मैच के प्रीव्यू स्टार्ट analysis आप यहाँ पर देख रहे हो। तो दोस्तों मैच के प्रीव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको बताऊँ कि अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel नहीं ज्वाइन किए हो तो डिस्क्रिप्शन में दिया होगा लिंक में क्लिक करके अभी ज्वाइन कर लीजिए हमारे telegram channel. वहाँ पर आपको टॉस के बाद लाइनअप के बाद फाइनल टीम्स मिल जाएगी। तो दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात आपको यहाँ पर आपको बताऊँगा कि देखिए ये मैच इंग्लैंड के लिए मतलब डू और डाई मैच होने वाला है, क्योंकि दोस्तों देखिए तीन मैच ऑस्ट्रेलिया ने भी जीते और यहाँ पर इंग्लैंड ने भी तीन मैच जीते। शायद दोस्तों एक बार आपको पॉइंट्स टेबल की तरफ लेके चलूंगा, वहाँ पर और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा विजन। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ऑस्ट्रेलिया ने तीन मैच जीत चुके हैं, पाँच मैच खेल के, मतलब इनकी जो सुपर ट्वेल्व का मैचेस है वो खत्म हो गए हैं। तो इंग्लैंड को अगर जाना है मतलब सेमीफाइनल को जाना है, देखिए न्यूजीलैंड क्वालिफाई कर चुके हैं, इंग्लैंड यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के साथ एक लड़ाई होगी सुपर ट्वेल्व तक क्वालिफाई करने का। देखिए अगर इंग्लैंड ये मैच हार जाए तो कोई बात नहीं, सीधा सीधा आउट हो जाएगा टूर्नामेंट से। लेकिन दोस्तों अगर जी मतलब सेमीफाइनल तक जाना है इनको ये मैच जीतनी पड़ेगी और अच्छी रन रेट लेके, वैसे भी देखिए रन रेट में तो आगे ही है, लेकिन अच्छी रन रेट लेके जीतनी पड़ेगी। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया अगर आज अफगानिस्तान को 106 रन के बीच यहाँ पर ऑल आउट कर देता या फिर मैच को ख़त्म कर देता तो वहाँ पर इसकी जो है रन रेट प्लस हो जाता और टेंशन बहुत ही कम होता। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात है कि इंग्लैंड अगर इस मैच जीते और अच्छे मार्जिन से जीते तो यहाँ पर सीधा सीधा इंग्लैंड क्वालिफाई कर जाएंगे, ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर नंबर तीन पर आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों ग्रुप वन में भी देखिए दोनों के यहाँ पर प्लस प्लस रन रेट है, तो ऐसे ही बात कर रहा हूँ, अगर इनकी माइनस रन रेट है ये अगर प्लस में आ जाए आ, मतलब इंग्लैंड की जो प्लस रन रेट है ये अगर यहाँ पर आ जाए तो सीधा सीधा ऑस्ट्रेलिया टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों इंग्लैंड के लिए ये मैच बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं और डू और डाई मैच जिसको आप कह सकते हो। तो ऐसा ही ऐसा ही यहाँ पर नॉकआउट मैचेस के लिए यहाँ पर कौन कौन से प्लेयर बेहतरीन परफॉर्मेंस कर सकते हैं, कौन कौन से प्लेयर को आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, तो सारे बात यहाँ पर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे दोस्तों, सीधा सीधा analysis की तरफ चलेंगे। दोस्तों देखिए अगर आपको यहाँ पर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करके स्टार्ट कीजिए। दोस्तों यहाँ पर मैच की बात करें, कल दोपहर डेढ़ बजे, कल एक ही मैच है, दोपहर डेढ़ बजे ये मैच होने वाला है। और कल के बाद परसों तीन मैच है ग्रुप वन का। उसके बाद दोस्तों सीधा सीधा यहाँ पर नौ तारीख को सेमीफाइनल और दस तारीख को सेकंड सेमीफाइनल मैच हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों चौदह तारीख को शायद फाइनल हो जाएगा। तो दोस्तों T20 world cup भी खत्म होने वाला है। देखिए यहाँ पर आप बात करेंगे वेन्यू की, सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर यहाँ पर मैच होगी, वो इधर बिल्कुल क्लियर रहने वाला है। सिडनी क्रिकेट ग्राउंड जहाँ पर दोस्तों आप सभी को पता है लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ के बाउंड्री बहुत ही बड़ा है, 75 प्लस मीटर प्लस यहाँ पर स्क्वायर सॉरी यहाँ पर लॉन्ग ऑन और लॉन्ग ऑफ के बाउंड्रीज है। जो प्लेयर्स यहाँ पर अच्छा खासा रनिंग बिटवीन the wicket रखेगा, फिटनेस अच्छा दिखाएंगे, उनको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर रन मिलने वाला है। दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात करेंगे, बैटिंग फ्रेंडली पिच हमेशा की तरह रहेगा, एवरेज स्कोर 150 और इसको आप 160 या 70 तक भी समझ सकते हो। दोस्तों आ, लास्ट पाँच मैचेस की बात करें दोनों टीम्स की, देखिए श्रीलंका ने लास्ट पाँच मैच में तीन जीते, इंग्लैंड ने लास्ट पाँच मैच में तीन जीते। तो रिसेंट स्टैट्स की सबसे अगर आप देखोगे तो दोनों का ही अच्छा है। तो देखिए श्रीलंका की टीम को भी आपको छोटा नहीं समझना है दोस्तों, क्योंकि देखिए श्रीलंका भी अच्छा कर सकते हैं इस मैच पर। तो देखिए श्रीलंका तो मतलब एलिमिनेट हो ही चुके हैं, लेकिन दोस्तों अगर अगर यहाँ पर श्रीलंका ने हरा दिया इंग्लैंड को तो वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया डायरेक्टली सेमीफाइनल तक पहुँच जाएगा। तो दोस्तों यही आपको देखने को मिलेगी बहुत अच्छा ज़्यादा कॉन्टेस्ट। दोस्तों यहाँ पर आज के मैच prediction की बात करें, England sixty percent winning chances, Sri Lanka forty percent winning chances. लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से ये मैच वन साइडेड नहीं जाने वाला है, दोनों तरफ से कॉम्पिटिशन आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों अब हम बात करेंगे यहाँ पर दोनों टीम की प्रॉबल प्लेइंग एक्सरसाइज सातवें पर एक्सपर्ट बैटिंग ऑर्डर क्या होंगे उसके बारे में। देखिए सबसे पहले इंग्लैंड की तरफ से बात करें, स्टैट्स भी आपको बताऊंगा। दोस्तों जोस बटलर ओपनिंग कर सकते हैं एलेक्स हेल्स के साथ। देखिए एक बात हमको समझ में नहीं आ रहा है कि देखिए जब चले दोनों ओपनर साथ में चले, जब नहीं चले दोनों ही साथ में आउट हो जा रहा है। अगर आप एक को छोड़ दीजिए एक मैच पर, दूसरे यहाँ पर आउट हो जाएगा, मतलब रन बना देंगे और वो भी रन बना देंगे। लेकिन अगर आप दोनों को ही ले लोगे तो देख लीजिए वही मैच में ही मतलब दोनों ही आउट हो जाएगा। ऐसा ही चल रहा है कुछ इंग्लैंड की टीम में। लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से अच्छे फॉर्म पर आए हैं दोनों दोनों ओपनर लास्ट मैच में। जोस बटलर कप्तान है, विकेट कीपरिंग ऑप्शन पर रहेगा, अट्ठारह जीरो तिहत्तर तीन मैचों में किया है। एलेक्स हेल्स उन्नीस सात बावन तीन मैचों में किया है। तो देखिए दोस्तों दोनों ही आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। मोइन अली को लास्ट मैच पर नंबर तीन में भेजा था, आठ चौबीस पाँच रन विकेटलेस गए। लियाम लिविंगस्टोन उनतीस एक बीस रन, दोनों मैच पर तीन और जीरो विकेट। नंबर पाँच पर आएंगे दोस्तों हैरी ब्रूक सात अट्ठारह सात रन। बेन स्टोक्स नंबर छः पर आएंगे, दो छः आठ रन तीन मैच में दो एक एक विकेट। सैम कुरन उसके बाद आएंगे छः रन तीन मैच में पाँच दो दो, मतलब यहाँ पर लगभग पाँच मैचों में नौ, तीन मैचों में नौ विकेट, तीन प्लस विकेट लेने का एवरेज है सैम कुरन के पास दोस्तों। दविद माला लास्ट मैच पर नंबर आठ में आए थे, अट्ठारह पैंतीस तीन रन। दोस्तों यहाँ पर आपको बताऊंगा कि लास्ट मैच पर क्या हुआ था। एलेक्स हेल्स और बटलर की एक अच्छी खासी पार्टनरशिप चली थी। उसके बाद दोस्तों इतने भी ज़्यादा ओवर ख़त्म नहीं हो गए थे कि यहाँ पर मोइन अली को आना पड़ा, भेज दिया कप्तान ने। शायद बारह या तेरह ओवर के आसपास ओवर्स हुए थे और मोइन अली को टीम ने भेज दिया। पता नहीं क्यों ऐसा हुआ। मलान को नंबर तीन पर आना था दोस्तों। अगर इस मैच में भी ऐसा सिचुएशन हुई है कि थोड़ा सा जल्दी यहाँ पर ओपनर आउट हो गए तो डायरेक्टली मलान वन डाउन आएंगे, लिविंगस्टोन थोड़ा सा नीचे आएंगे और मोइन अली भी थोड़ा सा नीचे आएंगे। उसके बाद आ सकते हैं दोस्तों बेन स्टोक्स नंबर चार पे, और उसके बाद दोस्तों आएंगे मेरे हिसाब से लिविंगस्टोन पाँच पे, उसके बाद हैरी ब्रूक छः और मोइन अली सात पे आ सकते हैं दोस्तों। ऐसे ही कुछ बैटिंग ऑर्डर रहना चाहिए इंग्लैंड टीम की तरफ से। दोस्तों क्रिस वोक्स एक विकेट दो विकेट दोनों मैच में तीन विकेट। आदिल राशिद लगातार तीन मैच में विकेट दोस्तों, चल सकते हैं इस मैच पर, GL होगा आपके लिए। मार्कवुड तीन मैच में दो तीन एक, टोटल यहाँ पर सात विकेट छः विकेट है तीन मैचों में, तो मार्कवुड अच्छा खासा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इंग्लैंड की तरफ से कौन कौन से प्लेयर आपके लिए मास्ट चॉइस रहना चाहिए इस मैच में। Jos Buttler, Alex Hales, Livingstone, Ben Stokes, Sam Curran, David Malan, छः हो गए। बाकी देखिए यहाँ पर मार्कवुड, ये सातवां पिक आपके लिए रहेगा। बाकी आप चाहो तो यहाँ पर ज़्यादा बॉलर्स रहने का तो क्रिस ओक्स को भी ट्राई कर लेना। तो गाइस अभी हम बात करें श्रीलंका की तरफ से, पाथुम निशंका टूर्नामेंट में यहाँ पर चोट से थोड़ा सा बाहर हुए थे, लेकिन चोट खत्म होने के बाद मतलब रिकवरी करने के बाद जब टीम में आए इनकी फॉर्म पूरी तरीके से बाहर हो गए। जीरो जीरो दस तीन मैच पर एक भी अच्छे स्कोर नहीं। कुशल मेंडिस अच्छा कर सकते हैं, थोड़ा सा डिपेंडेबल प्लेयर आप कह सकते हो श्रीलंका की तरफ से। अड़सठ चार पच्चीस रन तीन मैचों में किए। धनंजय डी सिल्वा इकतीस जीरो छियासठ तीन मैच पर किए और तीन मैच पर एक एक करके विकेट निकाला। तो one of the best captaincy vice choice आपके लिए श्रीलंका की तरफ से बन जाएंगे। चरित असलंका इकतीस चार उन्नीस रन। देखिए मिडिल ऑर्डर में इनको जितने भरोसा किया जाता है उतना रन ये नहीं बना पाते, तो ये एक टेंशन की बात है जो कि चरित असलंका के पास आपको नहीं मिलने वाले। पाँच नंबर की बात करें दोस्तों भानुका राजापक्सा चौंतीस रन अट्ठारह रन दोनों मैच पर किए। दसुन सना का दोस्तों कप्तान रहेगा टीम का, पैंतीस रन जीरो रन। वानिंदु हसरंगा की बात करें चार रन बनाए लास्ट मैच में और तीन मैचों में दो एक तीन टोटल यहाँ पर छः विकेट निकले। दोस्तों हसरंगा को जब विकेट्स मिलते हैं बांचेस में मिलते हैं, जब नहीं मिलते मार खाते हैं तो अनबिलीवेबल मार खाते हैं दोस्तों। तीन ओवर में पचास मारे थे, स्टोइनिस ने अकेला ही इनको मतलब धो दिया था। प्रमोद मधुसन दोस्तों ये मैच में भी ऐसा हो सकता है, अगर लिविंगस्टोन या फिर आ, हैरी ब्रूक जैसे प्लेयर्स के पल्ले में पड़ गए तो वानिंदु हसरंगा वहाँ पर भी उनकी पिटाई हो सकती है। दोस्तों प्रमोद मधुसन लास्ट मैच में विकेटलेस, महेश तीक्षणा दो एक जीरो विकेट, कसन रजीता दो विकेट एक wicket, Lahiru Kumara last match पर बहुत ही अच्छे फॉर्म दिखाई एक एक दो विकेट। तो गाइस यहाँ पर हम आपको बताएंगे श्रीलंका की तरफ से फिलहाल कौन कौन से प्लेयर बेस्ट पिक रहेगा। कुशल मेंडिस, डी सिल्वा, हसरंगा, तीक्षणा चार हो गए हैं, बाकी लहिरू कुमारा पांचवा चॉइस। उसके साथ दोस्तों यहाँ पर चरित असलंका नहीं तो पर प्रथम निशा, इन दोनों में से आप किसी एक को ट्राई कीजिए। ये छः प्लेयर्स आपके लिए बहुत ही अच्छा हो सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर देखिए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट और कॉमन कैप्टनसी वाइस कैप्टन चॉइस कौन कौन से प्लेयर रहेगा। Jos Buttler, Wanindu Hasaranga, Dhananjaya de Silva, Sam Curran, चार ही यहाँ पर टॉप चॉइसेस है। और ग्रैंड लीग में देखिए दोस्तों Maheesh Theekshana, Lahiru Kumara, Liam Livingstone, Alex Hales, Kusal Mendis, ये पांच में से आप GL पर एक से लेकर तीन तक अलग अलग कॉम्बिनेशन में ट्राई कर सकते हो, या फिर दोस्तों इनमें से आप risky captaincy vice captain choice पर भी प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हो। दोनों चॉइस GL के, GL के लिए हमने आपको बताया कौन सी चॉइस पर जाओगे ये आपके ऊपर रहेगा। तो दोस्तों देखिए फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स ANALYSIS की बात। अभी हम चलेंगे DREAM11 की तरफ, वहाँ पर हमने फिलहाल एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे। लेकिन दोस्तों डेमो टीम ये रहेगा, फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम पर। टॉस के बाद जब फाइनल लाइनअप आ जाएगा तभी आपको छः GL team के साथ साथ एक फाइनल स्मॉल लीग की विनिंग टीम से मिल जाएगी। तो दोस्तों देखिए ICC T20 world cup जब से हम कवर कर रहे हैं लगभग 10 में से 7 मैच हम जीत कर आ रहे हैं। 70% विनिंग रेशियो दोस्तों हमारा हो गया है। अगर आप 4 मेंबर खेलते होंगे तो आपको विनिंग ही विनिंग हुआ है, अगर आप 3 मेंबर खेलते होंगे तभी भी आपको अच्छा विनिंग हुआ है मेरे हिसाब से। तो दोस्तों देखिए अभी चलते हैं आपको डेमो टीम बनाकर दिखाएंगे।
तो गाइस विकेट कीपरिंग ऑप्शन की बात करें, हम सीधा सीधा पिक कर लेंगे जोस बटलर को। कुशल मेंडिस की तरफ हम यहाँ पर नहीं जाएंगे, थोड़ा सा लेफ्ट आर्म पेसर के अगेंस्ट फंसते हैं। दोस्तों देखिए जोस बटलर का भी दिक्कत है किसके सामने, लेग स्पिनर्स के सामने, लेग ब्रेक जो बॉलिंग करते हैं लेग स्पिनर्स के सामने थोड़ा सा फंसता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर देखिए ये ओपनिंग पर आएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक कम हो सकता है कि महेश तीक्षणा जो है वो पावर प्ले में डालेगा तो वहाँ पर वो इनको परेशान कर सकते हैं। वैसे भी देखिए तीक्षणा जो है ऑफ ब्रेक बॉलर है, फिर भी थोड़ा सा यहाँ पर अगर इन्होंने बटलर ने पावर प्ले क्लियर कर दिया, वो चाहे वो बीस गेंद खेल ले या फिर तीस गेंद खेल ले, फिर भी अगर पावर प्ले निकाल दिया तभी आप मान लीजिए कि बटलर उस मैच को एक बड़ा स्कोर करने वाले हैं। दोस्तों बैटिंग सेक्शन की बात करें, एलेक्स हेल्स रहेगा, मलान रहेगा, साथ में दोस्तों हम यहाँ पर पिक कर लेंगे डायरेक्टली भानुका राजापक्सा। दोस्तों तीनों प्लेयर्स हमारे लिए बैटिंग सेक्शन पर रहने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें, Wanindu Hasaranga, Sam Curran, de Silva, Ben Stokes. दोस्तों लियाम लिविंगस्टोन छोड़ रहे लोगों ने इनको, लेकिन देखिए गाइस कभी भी चल सकता है, ये ऐसे पंथ भी होकर घुस जाते हैं ड्रीम टीम के अंदर, मतलब पता ही नहीं है कुछ। बॉलिंग सेक्शन की बात करें दोस्तों, मार्कुट, तीक्षणा साथ में यहाँ पर दोस्तों रहने वाला है। और देखिए आदिल रशीद को बहुत दिनों से भरोसा करके हमने मतलब क्या बोलते हैं किस्मत फूटी हो गए है इनको भरोसा करते हुए, लेकिन फिलहाल हम जाएंगे क्रिस वोक्स के साथ। दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टन के बारे में बात करें, बटलर सेफ कैप्टन, उसी के साथ वाइस कैप्टन आने वाले दोस्तों हसरंगा। सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाएंगे, प्रीव्यू में थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देखिए Jos Buttler wicket keeping option पर, कुशल मेंडिस को आप ट्राई कर सकते हो यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन से किसी एक को बाहर करके, और यहाँ पर Alex Hales, Rajapaksa, David Malan तीनों रहेगा बैटिंग में। Ben Stokes, Dhananjaya de Silva, Sam Curran, Wanindu Hasaranga, चार प्लेयर्स रहने वाले ऑलराउंडर सेक्शन में। और बॉलिंग की बात करें दोस्तों, Chris Woakes, Mark Wood, Maheesh Theekshana. Captain रहेगा हमारी टीम का फिलहाल जोस बटलर, वाइस कैप्टन रहने वाले वानिंदु हसरंगा। GL पर आप इस कॉम्बिनेशन के साथ ट्राई कीजिए, Alex Hales obviously, Bhanuka Rajapaksa, de Silva, Sam Curran, David Malan और दोस्तों मार्क वुड। तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए GL पर बहुत बढ़िया चॉइस हो सकते हैं, आप अलग अलग कॉम्बिनेशन में ट्राई कर लेना। सैम करन वैसे भी आपके लिए स्मॉल लीग में भी अच्छा पिक हो सकते हैं। तो दोस्तों देखिए फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम के लिए आप अभी के अभी डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है वहाँ पर जाके लिंक में क्लिक करके हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। साथ में इस वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, वीडियो को शेयर कर देना, साथ में दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियोस आप तक पहले मिल जाए। और दोस्तों अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।